दावा किया जा रहा था कि 200 सीटें तो BJP और जेडीयू और तमाम सहयोगी दलों के साथ मिलकर इस बार बिहार के विधानसभा चुनाव में एनडीए निकालता हुआ नजर आएगा, यानी कि बहुमत का आंकड़ा पार करती हुई BJP दिखाई दे सकती है। यानी कि जो एनडीए गठबंधन है, उनके सहयोगी दल हैं, सबके साथ के साथ ही यहाँ पर जीत होगी, लेकिन साथ नजर नहीं आता है। सबसे पहले हम आ, तमाम चेहरों को लेकर चर्चा कर लेते हैं, जैसे कि आपने कहा।
क्या बिहार विधानसभा चुनाव से पहले जेडीयू पार्टी में फूट पड़ती हुई नजर आएगी? क्या nitish kumar और Lalan Singh के बीच अब टकराव जारी है? क्या nitish kumar और Lalan Singh के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा? और अगर ऐसा है तो फिर बिहार विधानसभा चुनाव से पहले क्या जेडीयू पार्टी अब दो धड़ों में बढ़ती हुई नजर आएगी? क्या है एनडीए की हालत बिहार में? आखिर क्यों भारतीय जनता पार्टी की धड़कनें बढ़ रही हैं? आखिर चिराग पासवान क्यों nitish kumar के करीब आ रही हैं? क्या चिराग पासवान और nitish kumar मिलकर सरकार बनाने जा रही हैं? बिहार की राजनीति को लेकर इस वक्त कई सवाल उठ रहे हैं। पशुपति कुमार पारस का क्या होगा, ये तमाम सवाल हैं और कहीं ना कहीं इनके जवाब देने के लिए हमारे साथ नाजमीन मौजूद है। नाजमीन, जिस तरीके से देखा जाए तो 2025 में बिहार विधानसभा चुनाव नजदीक है और nitish kumar ने हाल ही में एनडीए की बैठक बुलाई थी शक्ति प्रदर्शन के रूप में, लेकिन उस बैठक में nitish kumar जहां मुस्कुराते हुए नजर आए, वहीं बगल में बैठे Lalan Singh सर नीचे करके उदास बैठे हुए नजर आए और कहीं ना कहीं ये उदासी और ये तस्वीरें सब कुछ बयां कर रही हैं। इस तस्वीर को लेकर सोशल मीडिया पर कई सवाल उठ रहे हैं कि क्या nitish kumar और Lalan Singh में ठीक नहीं है? क्या कुछ लगता है आपको?
देखिए, बिल्कुल जो एनडीए की बैठक हुई थी, इस बैठक का मकसद यही था कि एनडीए सभी सहयोगी दलों के साथ मिलकर ऐसा फैसला ले जो झारखंड के बाद बिहार में होने वाले विधानसभा चुनाव के मद्देनज़र कैसे हम जीत हासिल कर पाएं, हमारा लक्ष्य क्या होगा इस बैठक के जरिए, कितनी सीटों को जीतने का लक्ष्य हम निर्धारित करें, आखिरकार कितनी सीटें किसे दी जाएंगी, सीएम चेहरा कौन होगा, तमाम चीज़ों को लेकर सलाह मशवरा इस मीटिंग में हुआ।
जी। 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 जी।
लेकिन जो बातें निकलकर सामने आई वो सीटों को लेकर ही थी। दावा किया जा रहा था कि 200 सीटें तो BJP और जेडीयू और तमाम सहयोगी दलों के साथ मिलकर इस बार बिहार के विधानसभा चुनाव में एनडीए निकालता हुआ नजर आएगा, यानी कि बहुमत का आंकड़ा पार करती हुई BJP दिखाई दे सकती है। यानी कि जो एनडीए गठबंधन है, उनके सहयोगी दल हैं, सबके साथ के साथ ही यहाँ पर जीत होगी, लेकिन साथ नजर नहीं आता है। सबसे पहले हम आ, तमाम चेहरों को लेकर चर्चा कर लेते हैं, जैसे कि आपने कहा Lalan Singh के बारे में बात कर लेते हैं। जब आ, Lalan Singh मुंगेर से सांसद बनते हैं, उस वक्त nitish kumar का दामन थामे हुए ऐसे दिखाई देते हैं Lalan Singh कि nitish kumar जो कहेंगे वो हम मानेंगे। लेकिन जब यहाँ पर केंद्र के सामने जेडीयू पार्टी के समक्ष nitish kumar अड़े हुए नजर आए थे कि हमें कम से कम अपने दो से तीन सांसदों को मंत्री बनाना है, लेकिन क्या देखा जाता है, एक को राज्य मंत्री बनाया जाता है, एक को केंद्रीय मंत्री बनाया जाता है और केंद्रीय मंत्री कौन बनता है?
जी।
Lalan Singh. Lalan Singh संसद के अंदर कहते हैं कि मैं अपने पद से संतुष्ट हूं। बाहर nitish kumar नाराज नजर आते हैं कि BJP ने तो खिलवाड़ कर दिया, हमने तो तीन सांसदों को मंत्री बनाने की मांग की थी, लेकिन BJP ने दो को ही मंत्री बनाकर छोड़ दिया, उसमें से एक को ही केंद्रीय मंत्री बनाया गया। तो ये दोनों के जो तालमेल है यहीं से बिगड़ते हुए दिखाई दिए।
जी।
उसके बाद Lalan Singh के जरिए देखा जाए तो वक्फ संशोधन का जो मुद्दा संसद के अंदर उठा था, तो संसद के पटल पर Lalan Singh ने यह कहा था कि BJP जिस बिल को ला रही है ये बिल मुस्लिम विरोधी नहीं बल्कि मुस्लिम समर्थन बिल है। इसके जरिए तमाम उन ज़मीनों पर जो अवैध रूप से कब्जा ये तमाम इस बोर्ड के ज़रिए करते हुए दिखाई दे रहे थे, उससे छुटकारा यहाँ पर मुस्लिम समुदाय के उन लोगों को मिलेगा जो अत्याचार सह रहे थे।
जी।
लेकिन इससे विपरीत देखा जाए तो nitish kumar कहते हैं कि जो वक्फ बोर्ड की ज़मीनें हैं उन पर हम मदरसे बनाएंगे, मदरसों का निर्माण करेंगे। इसके अलावा हम धार्मिक चीज़ों से जुड़े हुए चीज़ों को लेकर कार्य करते हुए भी दिखाई देंगे। यानी कि एक तरफ Lalan Singh का वो बयान मुस्लिम विरोधी दिखाई दिया, एक तरफ nitish kumar का बयान मुस्लिम समुदाय को साधने के पक्ष में नजर आया। तो ये दूसरी बात है जब तालमेल बिगड़ता हुआ Lalan Singh और nitish kumar का दिखाई दिया। और इस बैठक में ये कहीं ना कहीं जो तालमेल बिगड़ रहा था वो सच साबित होता हुआ दिखाई दिया, जब nitish kumar मुस्कुरा रहे हैं और Lalan Singh नाराज परेशान दिखाई दे रहे हैं। तनाव उनके चेहरे पे साफ तौर पर दिखाई दे रहा है और ये कहा जा रहा है कि बगल की कुर्सी खाली है तो Lalan Singh को बैठना चाहिए था। आखिरकार Lalan Singh आखिर में क्यों बैठे हुए नजर आ रहे हैं? पहली पंक्ति में तो हैं, लेकिन एक आखिरी सीट पर दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि nitish kumar खाली कुर्सी, दिलीप जायसवाल, फिर Lalan Singh दिखाई देते हैं। और वहीं दूसरी तरफ दूसरी पंक्ति दिखाई देती है, गिरिराज सिंह दिखाई देते हैं बैठे हुए, वो भी केंद्रीय मंत्री हैं जिन्हें आगे बैठना चाहिए था। तो ये नाराजगी का सिलसिला इन तस्वीरों के माध्यम से अंदाजे के रूप में लगाया जा रहा है। वहीं आप देखेंगे ये खटपट इस आधार पर भी देख सकते हैं कि जब राष्ट्रीय अध्यक्ष थे पार्टी के तब nitish kumar के साथ दिखाई देते थे, आज nitish kumar के साथ नजर नहीं आते हैं। तो Lalan Singh की नाराजगी अब जगजाहिर होती हुई दिखाई दे रही है।
लेकिन नाज़मीन, एक बड़ा सवाल, जिस तरीके से आ, कह सकते हैं महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की शिवसेना के साथ हुआ, जिस तरीके से शरद पवार की एनसीपी के साथ हुआ, जिस तरीके से कांग्रेस के साथ मध्य प्रदेश में हुआ, ज्योतिरादित्य सिंधिया तमाम विधायकों के साथ पार्टी तोड़ देते हैं, इसके साथ ही झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी के साथ जिस तरीके से अभी हाल ही में हुआ, असम में कांग्रेस के साथ हुआ, ये तमाम चीजों को अगर देखें तो क्या जेडीयू की हालत भी अब Bihar में वही होने वाली है?
हम्म, जी जी जी। देखिए, बिल्कुल आपने उदाहरण तो बिल्कुल सही दिए हैं कि जहां एकनाथ शिंदे विधायकों को ले जाते हैं गुजरात के एक होटल में और वहां तय हो जाता है कि BJP की सरकार बनेगी और मुख्यमंत्री मैं बनूंगा।
जी।
अजीत पवार हैं जो उप मुख्यमंत्री बन जाते हैं, शरद पवार को धोखा दे देते हैं। आ, वहीं आपने कई और उदाहरण दिए मध्य प्रदेश में ज्योतिरादित्य सिंधिया का। अब ये चेहरे तो हैं, इनके जरिए ये भी कहा जा रहा है कि क्या बिहार में Lalan Singh वो चेहरा हो सकते हैं?
क्योंकि खबरें निकलकर सामने आ रही हैं कि गृह मंत्री Amit Shah से Lalan Singh की नजदीकियां बढ़ रही है जब से वो केंद्रीय मंत्री बने हैं। आपने देखा होगा वक्फ संशोधन बिल का जिस तरीके से Lalan Singh ने संसद में समर्थन किया, तो वहीं nitish kumar अगले दिन ऐलान कर देते हैं कि वक्फ बोर्ड की जमीनों पर मदरसों का निर्माण किया जाएगा। यानी सीधे तौर पर कहीं ना कहीं nitish kumar ने एक तीर से दो निशाना लगा दिया है। क्या लगता है आपको कि ये तमाम नाराजगी की जो खबरें निकलकर सामने आ रही है, ये कहीं ना कहीं काफी हद तक प्रभावित कर सकती हैं?
देखिए, बिल्कुल बिहार के विधानसभा चुनाव पर असर तो डालेंगे, इसलिए Lalan Singh के जो तीखे तेवर हैं उन तेवरों में सुधार लाना बहुत ज़रूरी हो जाता है।
जी।
गृह मंत्री Amit Shah से नज़दीकी हो, सम्राट चौधरी से नज़दीकी हो, BJP के पक्ष में बयान देना हो और BJP के विरुद्ध में ना जाना हो और nitish kumar का बार बार BJP को चैलेंज करना हो, बेशक वो एनडीए के गठबंधन के रूप में नजर आते हैं। तो यही दर्शाया जा रहा है कि Lalan Singh खास तौर पर BJP की तरफ अपना रुख करते हुए नजर आ रहे हैं। वो Lalan Singh जिनको लेकर पहले कयास ये लगाए जा रहे थे कि लालू प्रसाद यादव के प्रति नजदीकियां बढ़ रही हैं, जब वो राष्ट्रीय अध्यक्ष पद छोड़ रहे थे ये दावा किया जा रहा था कि आरजेडी में जाना चाहते हैं इसलिए पद को छोड़ा। खुद Lalan Singh ने ये कहा कि ना तो कोई निजी दुश्मनी है, ना ही nitish kumar से नाराजगी है, मैं अपनी निजी इच्छा के जरिए इस पद को त्याग रहा हूं। लेकिन आज तो बड़ा पद ग्रहण कर कर बैठे हैं, फिर nitish kumar के पक्ष में Lalan Singh.
लेकिन नाजमीन, जब उनको अध्यक्ष पद से हटाया गया उस वक्त ये खबरें निकलकर सामने आ रही थी कि Lalan Singh अपने विधायकों की सुनते नहीं है, अपने नेताओं की, कार्यकर्ताओं की सुनते नहीं है और nitish kumar पर शिकायत चली जाती है। उसके बाद देखा गया nitish kumar एक्शन लेते हैं, लेकिन ये भी खबरें निकलकर सामने आई कि Lalan Singh की नजदीकियां लालू परिवार से बढ़ती जा रही हैं और ये जेडीयू पार्टी के लिए बिल्कुल भी अच्छे संकेत नहीं है।
देखिए, अशोक चौधरी यहाँ पर उनकी पार्टी के जो हैं जेडीयू पार्टी के, उनका जब एक बयान सामने आया था और एक समाज को लेकर वो जेडीयू की हार का ठीकरा फोड़ रहे थे, उस वक्त ये भी कहा गया था कि इशारों इशारों में Lalan Singh पर वो कहीं ना कहीं चोट पहुंचाने की कोशिश कर रहे थे कि Lalan Singh एक ऐसे छवि वाले हैं जो पार्टी में रहकर ही पार्टी के साथ दिखाई नहीं देते हैं, कई मंत्रियों के साथ तालमेल नजर नहीं आते हैं, कई विधायकों के साथ तालमेल नजर नहीं आते हैं।
जी। जी। जी।
अफवाहें तो कई बार कई तरह के Lalan Singh को लेकर उड़ी हैं और वो तस्वीरें भी सामने हैं जब लालू प्रसाद यादव के साथ Lalan Singh देखे जाते थे। ये भी कहा जाता था कि राबड़ी आवास में बड़ी-बड़ी मीटिंग भी हुई है nitish kumar के साथ Lalan Singh, कभी nitish kumar नहीं तो Lalan Singh पहुंच रहे हैं। तो ये तस्वीरें भी जग जाहिर हैं कि आप बिहार के विधानसभा चुनाव के आधार पर कई अंदाजा लगा सकते हैं कि बिहार में कुछ भी घट सकता है और इस क्रम में Lalan Singh कोई बड़ा कदम उठा भी सकते हैं।
जी।
जी बिल्कुल दर्शकों, इस वक्त बिहार की राजनीति को लेकर कई सवाल उठ रहे हैं। उधर देखा जाए तो जिस तरीके से एनडीए की बैठक हुई, बैठक में चिराग पासवान नहीं मौजूद थे, बैठक में पशुपति कुमार पारस भी मौजूद नहीं थे, जीतन राम मांझी भी नहीं थे। लेकिन जीतन राम मांझी और nitish kumar के जिस तरीके से बयानबाजी देखने को मिली, उससे भी कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि नाराजगी दोनों के बीच बढ़ी होगी। जी बिल्कुल दर्शकों, इस वक्त बिहार की राजनीति काफी ज्यादा उलझी हुई नजर आती है, क्योंकि देखा जाए एनडीए की बैठक में जीतन राम मांझी, चिराग पासवान और पशुपति कुमार पारस नहीं पहुंचते हैं और यहीं से लेकर सवाल उठते हैं कि क्या चुनाव से पहले एनडीए में फूट पड़ती हुई नजर आएगी और Lalan Singh आखिर क्यों उदास थे, यह भी बड़ा सवाल है। लेकिन जिस तरीके से देखा जाए तो nitish kumar की जेडीयू और जीतन राम मांझी में लगातार बयानबाजी देखने को मिली, उसका असर इस गठबंधन पर पड़ता हुआ नजर आ रहा है। वहीं पशुपति कुमार पारस बनाम चिराग पासवान की लड़ाई का असर भी देखने को मिला और चिराग पासवान, जीतन राम मांझी, इन दोनों को कहीं ना कहीं आरक्षण को लेकर दोनों के बीच जिस तरीके से बहस हुई थी उसका भी असर देखने को मिल रहा है। अब देखना होगा बिहार विधानसभा चुनाव से पहले क्या वाकई में जो जेडीयू पार्टी है या फिर जो एनडीए गठबंधन है उसमें कहीं ना कहीं बड़ा खेल होता हुआ नजर आएगा। क्या कुछ लगता है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।